स्कंद पुराण में रेवाखंड में शिव नेत्र कुंड तथा जनक तीर्थ के महात्म्य में मार्कंडे जी कहते हैं, राजन, जहाँ बृहति और नर्मदा का संगम हुआ है, वहाँ एक निषाद प्रतिदिन भगवान त्रिलोचन का पूजन करता था। एक दिन व्यतिपात और संक्रांति का योग आने पर उसने फूल लेकर शिव मंदिर में प्रवेश किया। वहाँ जाकर उसने देखा कि भगवान का तीसरा नेत्र ही नहीं है। उसके चित्त में बड़ा विस्मय हुआ और वह सोचने लगा कि पापात्मा ने, किस पापात्मा ने भगवान जी के नेत्र का अपहरण किया है। ऐसा कहकर उसने तीखे बाण से अपना नेत्र उखाड़ लिया और उसे दे दे महादेव के ललाट में लगा दिया। ऐसा करते समय उसके मन में तनिक भी भय, कंपन और दीनता नहीं आने पाई। उसके हृदय का भाव भी नहीं बदला। इससे देवेश्वर महादेव जी उस निषाद के ऊपर बहुत प्रसन्न हुए और हंसकर बोले, वत्स, तुम मनवांछित वरदान मांग ले। तो भगवान शिव के प्रसाद से उनकी बुद्धि और निर्मल प्रकार की निर्मल हो गई और वह उन्हें साष्टांग प्रणाम करके बोला, देवेश्वर, ये सभी निषाद अपने मृग, पक्षी, पशु, अपने पुत्र और स्त्री आदि परिवार के साथ आपके प्रसाद से आपके ही लोक में जाएँ तथा अन्य जितने पाप योनि हो, उनकी भी ऐसी ही गति हो। महेश्वर बोले, मेरे प्रसाद से तुम सब कामनाओं को प्राप्त करोगे। ऐसा कहकर भगवान शिव वही अंतर ध्यान हो गए। तदंतर सेवकों सहित वह निषाद इस तीर्थ के प्रभाव से शिव जी के धाम में चला गया। राजन, ये तुमको शिव नेत्र कुंड का महात्म्य बताया गया। सैकड़ों पाप योनि मनुष्य नर्मदा और शिव के संयोग रूप उस तीर्थ में परम सिद्धि को प्राप्त हो गए हैं। जो वहाँ स्वतंत्र या परतंत्र होकर प्राण त्याग करता है, वह सहस्त्रों वर्षों तक उमा महेश्वर के धाम में निवास करता है। इस प्रसंग को सुनने और कहने से भी मनुष्य भावबंधन से मुक्त हो जाता है। नर्मदा के उत्तर तट पर एक परम उत्तम तीर्थ है, जो सब सिद्धियों को देने वाला है, उसे जनक तीर्थ कहते हैं। स्वारोचिष मनवंतर आने पर त्रेता युग में राजा जनक अपने उपरोहित ब्रह्मवेताओं में श्रेष्ठ ब्रह्म ऋषि याज्ञवल्क्य को साथ लेकर अनेक मुनि वृंदों से सेवित कश्यप जी के पवित्र आश्रम पर गए। उनके साथ यज्ञ कराने वाले ऋत्विक तथा यज्ञ का सामान भी था। तदंतर वहाँ यज्ञों में उत्तम लक्ष्य में यज्ञ आरंभ हुआ। इंद्र आदि श्रेष्ठ देवताओं ने स्वयं आकर यज्ञ भाग ग्रहण किया। तत्पश्चात यज्ञ पूरा हुआ। राजा नर्मदा में यज्ञान स्नान करके पुत्र और पत्नी के साथ शोभित हुए। फिर शिव और विष्णु का पूजन करके उनके वरदान के प्रभाव से वह दिव्य विमान पर आरूढ़ होकर दिव्य लोक में जाते हुए देखे गए। मार्ग में उन्हें देखकर धर्मराज उठकर खड़े हो गए और अर्घ्य, पाद्य आदि लेकर पैदल ही उनके विमान के आगे आए। निकट आने पर उन्होंने हाथ जोड़कर कहा, महाराज, आपने तपस्या, ध्यान योग, दान और देव पूजन आदि के द्वारा शिव और नर्मदा के प्रसाद से संपूर्ण दिव्य लोकों पर विजय पाई है। ये सुनकर राजा जनक ने यशस्वी धर्मराज से कहा, प्रभु, सर्वत्र अपनी प्रभाव फैलाने वाले भगवान सूर्य जिस प्रकार जीवों के आराध्य देव हैं, वैसे ही आपकी भी मूर्ति है। ब्रह्मा, विष्णु और शिव ये जीवों के समस्त कर्मों के साक्षी हैं। इस प्रकार जनक और धर्मराज में धर्म अधर्म विचार पूर्वक संवाद चल रहा था। इतने में ही देवराज इंद्र, देव ऋषि नारद, पर्वत तथा अन्य श्रेष्ठ मुनि राजा जनक का आगमन सुनकर धर्मराज के नगर में आए। धर्मराज ने उन सब का यथा योग्य पृथक पृथक पूजन किया और वे सब लोग यथा योग्य आसन पर बैठे। तदंतर नारद जी ने पूछा, धर्मराज, पृथ्वी पर कौन से देश, पर्वत, पवित्र नदियाँ, आश्रम और तीर्थ ऐसे हैं जहाँ किए हुए मनुष्यों के दान, होम, जप, तप आदि कभी क्षीण नहीं होते? ये सब यथार्थ रूप से बताइए। तो धर्म बोले, मुने नर्मदा के उत्तर तट पर लक्ष्यमेघ नामक तीर्थ है और वही लक्ष्यमेधीश्वर नामक एक शिवलिंग भी है, जो परम पवित्र है। भगवान शिव से बढ़कर कोई देवता नहीं है, नर्मदा से बड़ी कोई नदी नहीं है, सत्य से बढ़कर दूसरा कोई धर्म नहीं है और सब प्राणियों पर दया करना ये सब के लिए परम धर्म है। जो मनुष्य शिवजी के चिंतन में तत्पर होकर नर्मदा नदी के तट पर निवास करता है, उसका यमराज का शासन नहीं चलता और वह कभी यमलोक का दर्शन नहीं करता। ब्रह्मा, विष्णु और शिव ही उनके स्वामी होते हैं। धर्मराज के कहे हुए इस धर्म आख्यान को सुनकर नारद आदि महर्षि बड़े प्रसन्न हुए।